आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों pandit jasraj की। बहुत दुखद खबर आ रही है, pandit jasraj का 90 साल की उम्र में देहांत हो गया है, निधन हो गया है। भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। लेजेंड थे, भारत के महान गायकों में से एक थे, दैवी आवाज थी इनकी, सरस्वती माँ का आशीर्वाद था। pandit jasraj जिनको Padma Bhushan, Padma Vibhushan दोनों ऑनर मिले हैं, इंडिया का सेकंड हाईएस्ट ऑनर और थर्ड हाईएस्ट ऑनर, महान गायक थे। तो आज हम pandit jasraj की बात करेंगे, हमारा एक ट्रिब्यूट है इनको। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं एक इंसिडेंट की। 1965 में बहुत सारे कॉन्सर्ट किए, दुनिया भर में कॉन्सर्ट किए, दुनिया भर में इनके फैंस थे। 1965 में जब भारत और पाकिस्तान वॉर था, टेंशन, 35 साल के थे ये, अल्लाह और शिव को इन्होंने कंबाइन कर दिया। मेरो अल्लाह मेहरबान, my Allah is kind, peace in Bhairav, जिसको शिव राग बोलते हैं, जो मॉर्निंग राग है, उसमें गा दिया ये। अल्लाह और शिव को कंबाइन कर दिया। और जो भी कॉन्सर्ट में लोग बैठे थे ना, खो गए वो। बिल्कुल होता है ना कि जब आप दैवी आवाज सुनते हैं खो जाते हैं आप, समझ ही नहीं आता कि करें क्या, एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाते हैं। Maths and music are the fundamental languages to study universe. अगर आपकी आवाज बहुत अच्छी है तो समझ लीजिए तब तो सरस्वती माँ की कृपा है, आप सीधा भगवान से जुड़ सकते हैं और दूसरों को भी जुड़वा सकते हैं। जब आप गाना सुनते हैं, अच्छी आवाज कानों में जाती है तो आप खो जाते हैं ना। ऐसे थे pandit jasraj और ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट हैं, ढेरों आर्टिकल्स पढ़े दोस्तों मैंने। अभी इन्होंने अपना नाइन्टीएथ बर्थडे मनाया था, अभी जनवरी में ही, 30 जनवरी को, 28 जनवरी को इनका जन्मदिन आता है। अगर इनके जन्म की बात करें, 28 जनवरी 1930 में ये पैदा हुए थे। कहां पैदा हुए थे आपको बता दूं, हरियाणा, हिसार में इनका जन्म हुआ था। परिवार म्यूजिशियन, भाई जाहिर सी बात है इनका गला इतना कमाल का है तो म्यूजिकल फैमिली से ही आएंगे। So they came from the family, he came from the family of classical musician. लेकिन आमतौर पे क्लासिकल म्यूजिक एक बड़ा इंटेलेक्चुअल म्यूजिक समझा जाता है। तुमको क्लासिकल नहीं आता, तुम हटाओ, हिप्पी हिप हॉप गाने वाले हटाओ, कुछ नहीं, तुम समझ ही नहीं पाओगे। अक्सर जो लोग क्लासिकल नहीं समझ पाते हैं, जो थोड़ी बुराई कर देते हैं, उनको बहुत मतलब ऐसे देखा जाता है कि बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। क्लासिकल म्यूजिक दोस्तों, इट इज मतलब आप समझ सकते हैं ना कि इसके जो रूट्स हैं, आर्ट एंड कल्चर आपने पढ़ा होगा, 2000 सालों से हैं, बहुत पुराना है और इसमें नेचर को रिप्रेजेंट किया जाता है। हालांकि हम उसकी बात नहीं करेंगे, रागों द्वारा और बहुत सारी चीजें होती हैं।
तो ऐसा है कि क्लासिकल म्यूजिक बड़ा एलीट म्यूजिक है, इंटेलेक्चुअल म्यूजिक है। You have to be genius, बहुत आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। Pandit Jasraj ने यह बात को नकारा। उन्होंने बोला बिल्कुल नहीं, क्लासिकल म्यूजिक तो हर किसी का म्यूजिक है, सारे भारतीयों के, जितने भी भारतीय हैं उनके रग रग में क्लासिकल म्यूजिक है। अल्टीमेटली सारे गाने भी भैया धुनों पे ही, तानों पे ही बेस्ड होते हैं ना, मॉडर्न गाने भी, ऐसा थोड़ी ना है। और अगर हमको अच्छा लग रहा है यानी कि क्लासिकल है हम, तो हर जगह क्लासिकल है। Pandit Jasraj ऐसे गाते थे, क्लासिकल म्यूजिक भी कमाल बना देते थे। कुछ ऐसा इनका ऑरा था। 1930 28 जनवरी को इनका जन्म हुआ। अब आपको बता दूं कि इनके पिताजी बहुत ही कम उम्र में 1934, 1934 जब ये 4 साल के थे तब इनके पिताजी पंडित मोतीराम का देहांत हो गया। और you will be surprised to know कि जब पंडित मोतीराम का देहांत हुआ उसी दिन ये राजा मीर उस्मान अली खान के कोर्ट म्यूजिशियन बनने वाले थे, कोर्ट सिंगर बनने वाले थे, और उसी दिन इनके पिताजी का देहांत हो गया। अब जब इनके पिताजी का देहांत हो गया, अब जब इनके पिताजी का देहांत हुआ, परिवार पे मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। कहां जाएं, क्या करें, पैसा तो कमाना है घर चलाने के लिए। दो भाई थे ये, Pandit Jasraj और पंडित प्रताप नारायण। प्रताप नारायण आपको बता दूं, जतिन ललित है ना म्यूजिक डायरेक्टर, बहुत बड़े म्यूजिक डायरेक्टर, जो जीता वही सिकंदर, कुछ कुछ होता है, म्यूजिक दिया ना इन सारी मूवीज में, कुछ कुछ होता है नहीं, वो कौन सी, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, बहुत सारी मूवीज में म्यूजिक दिया है जतिन ललित ने, बड़े फेमस गाने हैं, है कि नहीं। तो उनके पिता हैं पंडित प्रताप नारायण, और पंडित प्रताप नारायण बड़े भाई हैं Pandit Jasraj के। तो आप क्या करें, कुछ ना कुछ तो करना है। तो इन्होंने तबला सीखना शुरू कर दिया। गाना नहीं गाया इन्होंने, तबला सीखा पहले अपने भाई से। परफॉर्म करते थे, इनके बड़े भैया भी सिंगर थे और ये भी तबला बजाते थे। तो बड़े भाई से इन्होंने तबला सीखा और 11 साल की उम्र से ही Pandit Jasraj जहां जहां इनके भाई जाते थे वहां वहां Pandit Jasraj भी जाते थे साथ में। इनके भाई ने अपनी आवाज खो दी थी, इनके भाई ने अपनी आवाज खो दी थी और माता काली के बहुत बड़े भक्त थे इनके भाई। आवाज खो दी थी, आवाज से ही तो ये लोग कमा रहे हैं, आवाज खो गई, गई कमाई, क्या करें, दिक्कत, आवाज खो गई, आवाज नहीं निकली। Pandit Jasraj भी बहुत परेशान, वो छोटे थे Pandit Jasraj, लेकिन मां काली के चरणों में गिर गए इनके भाई। और ये सच्ची कहानी है, ठीक है, ये बिल्कुल सच्ची। इस इवेंट का Pandit Jasraj के ऊपर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ा, बहुत इंपैक्टफुल इवेंट था। माता काली के मंदिर में खड़े हुए थे, एक अचानक उनकी आवाज वापस आ गई। बहुत बड़े भक्त थे माता काली के इनके बड़े भाई, और ये इवेंट Pandit Jasraj के ऊपर बहुत ज्यादा असर करा। और उसके बाद Pandit Jasraj ने ढेर सारे भजन लिखे। भजन भी तो कितने सारे लिखे ना Pandit Jasraj ने। हनुमान लला कितना ज्यादा फेमस है, हर जगह बजता है आज भी।
अब दोस्तों क्या है कि एक बार अमरंथ चावला, पंडित अमरंथ चावला ने pandit jasraj का मजाक उड़ा दिया। चौदह साल के थे, नहीं पंद्रह साल के थे उस समय pandit jasraj, jasraj मजाक उड़ा दिया। अब मजाक उड़ाते उड़ाते बोल दिया कि बस तबले ही बजाते रहोगे क्या? jasraj जी को लग गई, उनकी नॉलेज पे सवाल उठा दिया ना। तब pandit jasraj का मूड खराब हुआ और उन्होंने फिर बहुत प्रैक्टिस की, तबला को टच ही नहीं किया। उसके बाद से गाने की प्रैक्टिस शुरू कर दी और उसके बाद वो आवाज निकली इनकी गले से कि पूरी दुनिया मंत्रमुग्ध हो गई जहां पे ये गाते थे। वैसे आपको बता दूं ये Mewati gharana से बिलोंग करते हैं। घराने होते हैं ना म्यूजिकल, ओरिजिनली तो ये Mewati gharana से है, लेकिन फिर इन्होंने ट्रेनिंग शुरू की अंडर स्वामी वल्लभदास, जो कि आगरा घराने के हैं। चौदह घंटे रियाज करते थे ये। कुछ वक्त बाद इनको as a radio artist Calcutta में काम मिल गया। अब जो भी इनकी आवाज सुनता इनका फैन हो जाता, लेकिन अभी भी वो ख्याति नहीं मिली थी। और बाईस साल की उम्र में इन्होंने अपना फर्स्ट स्टेज कॉन्सर्ट दिया। पता है किसके सामने? नेपाल के राजा त्रिभुवन के सामने, त्रिभुवन वीर विक्रम के सामने इन्होंने फर्स्ट म्यूजिकल परफॉर्मेंस दिया, फर्स्ट कॉन्सर्ट किया और सब मंत्रमुग्ध। बोले ये कौन आ गया है नया लड़का, इतना ज्यादा जो कमाल का गा रहा है। और उसके बाद तो there was no looking back. बहुत सारे इन्होंने शोज किए। इनको संगीत मार्तंड भी बोला जाता है। इन्होंने जसरंगी स्टार्ट की, जो कि एक डुएट है, क्लासिकल म्यूजिक का एक डुएट है जिसमें मेल और फीमेल वोकलिस्ट साथ में गाती है। दो डिफरेंट राग को कंबाइन किया जाता है। एक राग में ही दोस्तों इंसान एकदम अलग ही लेवल पे चला जाता है। यहाँ पे दो राग को कंबाइन करेंगे तो क्या होगा? ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा आज तो प्रचलित भी है। हवेली संगीत को इन्होंने रिवाइव किया, जो कि एक ancient devotional form of music है। इस स्टेज पे हवेली संगीत ये बहुत ज्यादा गाते थे। और जैसा कि मैंने बताया ना कि क्लासिकल म्यूजिक एक एलीट म्यूजिक है, इंटेलेक्चुअल, उन्होंने बोला अरे बिल्कुल भी नहीं, ये सबके लिए, it's for everyone, Pandit Jasraj ji बोलते थे। लेकिन pandit jasraj जी को सबसे ज्यादा याद किया जाएगा ऑडियंस से जो इनका इंटरैक्शन होता था। क्या कमाल का ऑडियंस से इंटरैक्ट करते थे ये। एक बार ये दिल्ली में क्लासिकल म्यूजिक फेस्टिवल में परफॉर्म कर रहे थे, तो क्या हुआ कि एक पंजाबी, अब आपको पता है कि पंजाबी एकदम मस्त मौला होते हैं, तो उन्होंने बोला कि पंडित जी आज तुस्सी पंजाबी शब्द नहीं सुनाया। तो pandit jasraj जी ने स्माइल किया, ओ मेरे यारा कल ही पंजाब में सुना के आया हूं, अगली बार सुन लेना। तो और कोई हंसने लगा। ऑडियंस से जो इंटरेक्शन होता है ना, कई सिंगर जो है वो थोड़े से खड़ूस टाइप के होते हैं, <laughs> है ना, वो ज्यादा ऑडियंस से इंटरेक्ट करते नहीं। लेकिन pandit jasraj इतने डाउन टू अर्थ थे, जो जितना ज्यादा नॉलेजेबल होगा ना वो उतना डाउन टू अर्थ होगा। वो हर किसी से इंटरेक्ट करते थे, इसलिए हर कोई इनसे बहुत ज्यादा खुश रहता था। पूरी दुनिया भर में इन्होंने कॉन्सर्ट किए हैं और हर जगह इनको ख्याति प्राप्त है। आप देख लीजिए ऑनर्स की अगर हम बात करते हैं 1975 में इनको पद्मश्री मिला, 1990 में इनको पद्म भूषण और 2000 में इनको high, second highest civilian award Padma Vibhushan. Highest क्या होता है? भारत रत्न, उसके बाद Padma Vibhushan, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री। तो 2000 में इनको Padma Vibhushan भी मिला। इन्होंने 300 बंदिश क्रिएट की हैं। क्लासिकल म्यूजिक की बात करें, अब pandit jasraj जी का सिर्फ दुनिया में नहीं नाम है, इनका गैलेक्सी में नाम है, पूरे यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में नाम है, अमर है ये। माइनर प्लैनेट इनके नाम पे रखा है, उस माइनर प्लैनेट का नाम है pandit jasraj जी। कई बार हम ट्रिब्यूट देते हैं, मोजार्ट, बेथोवन के नाम पे भी माइनर प्लैनेट्स हैं। तो लास्ट ईयर, मतलब पिछले साल ही सितंबर में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट जो कि माइनर प्लैनेट है एक, उसको pandit jasraj जी का नाम दिया। मार्स और जुपिटर के बीच में है वो, इससे ज्यादा रिस्पेक्ट नहीं हो सकती। 90 साल के थे दोस्तों, इनका देहांत हो गया है। अभी इन्होंने जनवरी में अपना बर्थडे भी मनाया था, नाइन्टीएथ बर्थडे इन्होंने मनाया था। न्यू जर्सी में अभी ये रहते थे और अभी मंडे को इनको कार्डियक अरेस्ट, हार्ट अटैक आ गया, यानी कि कल। इनकी जो वाइफ है मधुरा और इनकी बेटी दुर्गा और बेटा शारंगदेव, ठीक है। सो वाइफ, बेटा और बेटी तीनों जिंदा है। ये 90 साल की उम्र में इनका देहांत हो गया। 2020 बहुत अच्छा नहीं जा रहा है, बहुत ही खतरनाक चीजें हमको सुनने को मिली हैं, बहुत सारी डेथ्स हुई, मतलब अकस्मात है 2020, अब पता नहीं क्या क्या और लेगा। जल्दी से बस ये साल बीते, अगस्त आ गया, अब जल्दी से निकले ये। तो ये लेक्चर थे दोस्तों, ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आपको पसंद आया होगा। भगवान इनकी आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। हमारा ट्रिब्यूट pandit jasraj जी को। Thank you so much.